तो गाइज़ अगर आप इस साल बाइक परचेज करने का सोच रहे हो तो ये वाली वीडियो गाइज़ आपके लिए होने वाली है। क्योंकि गाइज़ आज मैं आपको कुछ ऐसी बाइक्स के बारे में बताने वाला हूँ, जो गाइज़ अगर आप परचेज कर लोगे तो गाइज़ आपको लाइफ में पछताना नहीं पड़ेगा, क्योंकि इन सभी बाइक्स की जो कस्टमर कंप्लेंट है वो काफ़ी कम है और गाइज़ आपको इन बाइक से काफ़ी अच्छी माइलेज और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस जो देखने को मिलने वाली है। और ये वाली जो वीडियो है वो स्पेशली कॉलेज स्टूडेंट और ऑफ़िस गोइंग एम्प्लॉय के लिए है। तो ये वाली वीडियो गाइज़ आप स्टार्टिंग से लेकर अंत तक देखेगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी बढ़िया बढ़िया बाइक्स के बारे में बताने वाला हूँ। तो गाइज़ अगर चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को तो लाइक करना बनता है। तो चले गाइज़ अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो गाइज़ यहाँ पर जो हमारी लिस्ट की पहली बाइक है, उस बाइक का नाम है TVS Apache R T R one sixty four V और इस बाइक की गाइज़ काफ़ी कम कंप्लेंट्स आती है। यहाँ पर अगर बात करें इस बाइक के एक्स शोरूम प्राइस के बारे में तो इस बाइक का जो एक्स शोरूम प्राइस है वो है वन लाख ट्वेंटी वन थाउज़ेंड और ये वाली बाइक गाइज़ फोर मॉडल में अवेलेबल है और हर एक मॉडल का जो प्राइस है वो अलग अलग है। यहाँ पर मैं आपको गाइस सिर्फ़ इस बाइक के बेस मॉडल का प्राइस बता रहा हूँ। और अगर बात की जाए इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में तो इस बाइक का जो ऑन रोड प्राइस है वो है वन लाख थर्टी एट थाउज़ेंड और यहाँ पर गाइस आपको इस बाइक में देखने को मिलता है one fifty nine CC single cylinder four stroke oil cooled engine और ये जो इंजन है वो 17.5 पीएस की पावर जनरेट करता है। और इसके अलावा आपको इस बाइक से 14.7 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। और इसके अलावा आपको इस बाइक में five speed manual gear box मिलेगा। इसके अलावा 12 लीटर की इस बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। बात की जाए इस बाइक से मिलने वाली माइलेज की तो गाइज़ आपको इस बाइक से 35 से लेके 40 किलोमीटर पर लीटर के बीच की माइलेज जो है वो आसानी से देखने को मिल जाती है। और अगर बात की जाए इस बाइक की टॉप स्पीड के बारे में तो इस बाइक की 130 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम टॉप स्पीड है। यहाँ पर जो हमारी लिस्ट की सेकंड बाइक है, उस बाइक का नाम है गाइज़ यामाहा एफजेड वर्जन 3 और यहाँ पर इस बाइक का जो एक्स प्राइस है वो है गाइज़ वन लाख टेन थाउज़ेंड और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग वन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउज़ेंड के आसपास की देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर ये बाइक दो कलर में अवेलेबल है। इसके अलावा गाइज़ आपको इस बाइक के लगभग चार अलग अलग वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं, जिनका प्राइस भी अलग अलग है। यहाँ पर गाइज़ मैं आपको उस बाइक के बेस वेरिएंट का प्राइस बता रहा हूँ। और गाइज़ अगर बात करें कस्टमर कंप्लेंट के बारे में तो इस बाइक की भी काफ़ी कम कस्टमर कंप्लेंट है और 100 में से इस बाइक के 95 परसेंट जो कस्टमर है वो बिल्कुल संतुष्ट है। क्योंकि guys in terms of handling mileage और परफॉर्मेंस के हिसाब से ये वाली जो बाइक है, वो काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। यहाँ पर गाइस अगर बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको उस बाइक में देखने को मिलता है 149 CC single cylinder four stroke air cooled engine और ये जो इंजन है वो 12.4 पीएस की पावर जनरेट करता है। इसके अलावा आपको उस बाइक से 13.3 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। इसके अलावा गाइज़ आपको उस बाइक में five speed manual gear box देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको उस बाइक में 13 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। बात करें गाइज़ इस बाइक से मिलने वाली माइलेज की तो गाइज़ अगर आप इस बाइक को हाईवे पे ड्राइव करते हो तो आपको इस बाइक से आराम से 45 से लेकर 50 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज जो है देखने को मिल जाएगी। और अगर बात करें इस बाइक की टॉप स्पीड की तो ये वाली जो बाइक है वो आसानी से 115 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम टॉप स्पीड को टच कर लेती है। यहाँ पर जो हमारी लिस्ट की थर्ड बाइक है, उस बाइक का नाम है गाइस होंडा हॉर्नेट 2.0 और इस बाइक का जो एक्स प्राइस है, वो है guys one lakh thirty five thousand और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग वन लाख फिफ्टी फाइव थाउज़ेंड के आसपास की मिल जाती है। और ये बाइक मार्केट में पाँच अलग अलग कलर्स में अवेलेबल है। यहाँ पर अगर बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको उस बाइक में देखने को मिलेगा 184 CC single cylinder four stroke air cooled engine और ये जो इंजन है वो प्रोड्यूस करता है 17.03 bhp की मैक्सिमम पावर और 16.1 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क। इसके अलावा गाइस आपको उस बाइक में फाइव स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिलता है और 12 लीटर के आपको उस बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। यहाँ पर अगर बात करें इस बाइक से मिलने वाली माइलेज की तो गाइस आप इस बाइक से 40 से लेके 45 के बीच की जो माइलेज है वो आसानी से गेन कर सकते हैं, वो भी वन लीटर पेट्रोल में। और यहाँ पर इस बाइक की 130 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम टॉप स्पीड भी आपको देखने को मिल जाती है। और गाइस इस बाइक के 100 में से 85 कस्टमर सेटिस्फाई है, क्योंकि गाइस यहाँ पर इस बाइक का जो इंजन है वो काफ़ी ज़्यादा रिफाइन है। तो गाइस यहाँ पर हमारी लिस्ट की जो फोर्थ बाइक है, उस बाइक का नाम है Yamaha R one five version four और जिसने भी इस बाइक को परचेज किया है, उसने गाइस इस बाइक के बारे में कभी भी कंप्लेंट नहीं की, क्योंकि यहाँ पर आपको उस बाइक की जो लुक्स है वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है। बात करें इस बाइक के बेस वेरिएंट के एक्स प्राइस की तो आपको उस बाइक का बेस वेरिएंट पड़ता है वन लाख सेवेंटी सेवन थाउज़ेंड का, और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग वन लाख नाइनटी एट थाउज़ेंड के आसपास की पड़ जाती है। बात करें इस बाइक से मिलने वाली इंजन की तो आपको उस बाइक में देखने को मिलेगा one fifty five CC single cylinder four stroke liquid cooled engine और ये जो इंजन है वो 18.4 पीएस की पावर जनरेट करता है और इसके अलावा आपको उस बाइक से 14.2 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। इसके अलावा गाइस आपको उस बाइक में six speed manual gear box देखने को मिलेगा और 11 लीटर की इस बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। बात करें इस बाइक से मिलने वाली माइलेज के बारे में तो आपको उस बाइक से 40 के अराउंड की माइलेज देखने को मिल जाती है और यहाँ पर इस बाइक की अगर बात करें टॉप स्पीड के बारे में तो उस बाइक की 140 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम टॉप स्पीड आपको देखने को मिल जाती है। और गाइस अगर आप इस बाइक के फ़ैन हो तो ये तो आपको मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताना है। और यहाँ पर जो हमारी लिस्ट की फिफ्थ बाइक है, उस बाइक का नाम है guys Pulsar R S two hundred और इस बाइक जो फ़ैन है इंडिया के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा है और अभी बहुत ही जल्द इस बाइक का एक न्यू वर्जन लॉन्च होने वाला है। तो गाइस उसकी भी वीडियो आपके लिए ज़रूर लेके आएँगे। यहाँ पर गाइस अगर बात करें इस बाइक के करंट मॉडल की तो अभी करंट मॉडल का एक्स प्राइस चल रहा है वन लाख सिक्सटी नाइन थाउज़ेंड और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग वन लाख नाइनटी टू थाउज़ेंड के आसपास की पड़ेगी, वो भी ऑन रोड। यहाँ पर गाइस अगर बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको उस बाइक में देखने को मिलेगा one ninety nine point five CC triple spark four valve liquid cooled engine और आपको इस इंजन से 24.5 पीएस की मैक्सिमम पावर देखने को मिलेगी। इसके अलावा ये वाली जो बाइक है, उससे आपको 18.7 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर गाइस आपको उस बाइक में देखने को मिलेगा सिक्स स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स इसके अलावा आपको उस बाइक में 13 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी जो देखने को मिल जाएगी। और अगर बात करें इस बाइक से मिलने वाली माइलेज की तो गाइस आपको उस बाइक से 35 किलोमीटर पर लीटर के अराउंड की माइलेज देखने को मिलेगी। और यहाँ पर इस बाइक की 150 किलोमीटर पर आवर के आसपास की मैक्सिमम टॉप स्पीड भी आपको देखने को मिल जाती है।
और यहाँ पर हम बात करते हैं हमारी लिस्ट की सिक्स्थ बाइक के बारे में। तो उस बाइक का नाम है गाइस सुजुकी गिक्सर 250 SF और अगर बात करें इस बाइक के इंजन रिफाइनमेंट की तो उसका तो गाइस कोई भी जवाब नहीं है। यहाँ पर आपको उस बाइक में काफ़ी रिफाइन इंजन देखने को मिलता है। बात करें इस बाइक के प्राइस के बारे में तो इस बाइक का जो एक्सशोरूम प्राइस है, वो आपको देखने को मिलता है वन लाख एटी एट थाउज़ेंड के आसपास। और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग टू लाख फिफ्टीन थाउज़ेंड के आसपास की देखने को मिल जाती है। बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको उस बाइक में देखने को मिलेगा 249 CC four stroke single cylinder oil cooled engine और ये जो इंजन है वो 26.5 पीएस की पावर को जनरेट करता है। इसके अलावा आपको उस बाइक से 22.2 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। बात करें इस बाइक के फ्यूल टैंक के बारे में तो आपको उस बाइक में 12 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है और इसके अलावा आपको उस बाइक के अंदर सिक्स स्पीड गियर बॉक्स भी देखने को मिल जाता है। यहाँ पर गाइस अगर बात करें इस बाइक से मिलने वाली टॉप स्पीड की तो गाइस ये वाली जो बाइक है वो 150 प्लस की स्पीड को आसानी से ये वाली जो बाइक है वो टच कर लेती है। और यहाँ पर जो हमारी लिस्ट में सेवंथ बाइक है, उस बाइक का नाम है guys Yamaha M T fifteen version two और इस बाइक का जो शोरूम प्राइस है, वो आपको देखने को मिलता है वन लाख सिक्सटी थाउज़ेंड और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग वन लाख एटी फाइव थाउज़ेंड के आसपास की देखने को मिल जाती है। बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको उस बाइक में देखने को मिलता है one fifty five CC single cylinder four stroke liquid cooled engine और ये जो इंजन है वो 18.14 बीएचपी की पावर को जनरेट करता है। और इसके अलावा आपको उस बाइक में 14.1 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिल जाता है। और गाइस अगर बात करें गियर बॉक्स के बारे में तो आपको उस बाइक में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलता है। और इसके अलावा टेन लीटर की आपको उस बाइक में फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी देखने को मिल जाती है। बात करें गाइस इस बाइक से मिलने वाली माइलेज की तो आपको उस बाइक से 45 किलोमीटर पर लीटर के अराउंड की माइलेज जो देखने को मिलती है। और यहाँ पर अगर बात करें टॉप स्पीड की तो इस बाइक की 140 किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम टॉप स्पीड है। और यहाँ पर बात की जाए हमारे लिस्ट की आखिरी बाइक के बारे में तो उस बाइक का नाम है गाइस टीवीएस अपाचे आरटीआर 204V और इस बाइक का जो एक्चुअल प्राइस है, वो आपको देखने को मिलता है वन लाख फोर्टी थाउज़ेंड के आसपास। और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग वन लाख सिक्सटी थाउज़ेंड के आसपास की देखने को मिल जाती है। और ये वाली बाइक मार्केट में तीन कलर में अवेलेबल है। बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको उस बाइक में देखने को मिलता है one ninety seven CC single cylinder four stroke oil cooled engine और ये जो इंजन है वो 20.8 पीएस की मैक्सिमम पावर जनरेट करता है और इसके अलावा आपको उस बाइक से 17.25 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क आपको उस बाइक से देखने को मिल जाता है। और इसके अलावा गाइस आपको उस बाइक में फाइव स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलता है और यहाँ पर इस बाइक के अंदर आपको 12 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक से मिलने वाली माइलेज की तो आपको उस बाइक से 35 किलोमीटर पर लीटर के अराउंड की माइलेज देखने को मिलती है और इसके अलावा 130 प्लस किलोमीटर पर आवर की आपको उस बाइक से मैक्सिमम टॉप स्पीड भी देखने को मिल जाती है। तो गाइस ये थी कुछ टॉप बाइक जिनके अंदर आपको जो कंप्लेंट है वो काफ़ी कम देखने को मिलती है। और गाइस अगर आप इनमें से कोई भी बाइक को परचेज करते हो तो गाइस आपको बहुत कम पछतावा होने वाला है। और गाइस आपको इन आठों में से कौन सी बाइक सबसे ज़्यादा बढ़िया लगी, ये तो आपको हमें प्लीज़ कमेंट करके बताना है। और गाइस अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस आपसे बहुत ही जल्द मुलाकात होगी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे।